हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Kumar Hero sir और जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि आप लोगों का मॉडल सेट जो है 2023 का आ चुका है और मैथमेटिक्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जैसा कि आपको याद ही होगा कि हम आपको एक से लेके पचास तक पहले ही आपको बता दिए हैं पहला वाला वीडियो में, ठीक है। तो आज हम आपको बताएंगे इसमें अब आपको क्वेश्चन नंबर इक्यावन से लेके क्वेश्चन नंबर सौ तक आपको ले चलेंगे, ठीक है। तो अगर आप पहला वाला वीडियो नहीं देखे तो आसानी से प्लेलिस्ट से आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले हम आपको बता दें कि सवाल पहले आप एक बार देख लीजिए कि आपको हम बता दें एक पचास तक तो बता ही दिए थे, थोड़ा सा ऊपर करते हैं, एक के आते हैं इक्यावन नंबर सवाल से, ठीक है। इसका पीडीएफ जो है हम आपको टेलीग्राम पर दे दिए हैं, आप लोगों ने देख भी लिया होगा और नहीं देखे हैं तो टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे, ठीक है। तो देखिए आपका इक्यावन नंबर सवाल यहाँ से आता है। ये सवाल हम आपसे पूछे भी थे कि इक्यावन नंबर सवाल का आंसर क्या होगा। सवाल देख लीजिए कि यदि दो समांतर रेखाओं के दिक अनुपात इतना और इतना है तो ए का मान पूछ रहा है, यानी कि डायरेक्शन रेशियोज दिए हुए हैं और पैरेलल लाइन है। तो हम आपको बताए थे पैरेलल लाइन का कंडीशन क्या होता है, ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर होता है सी वन बटा सी टू। मार्कर को थोड़ा चेंज कर लेते हैं ताकि आपको बढ़िया से दिखाई दे। और देखिए अगर ये बराबर होता है तो यानी क्या लिखेंगे, ए बटे पंद्रह और फिर बराबर लिखेंगे चार बटे बारह बराबर लिखेंगे आठ बटे चौबीस, ठीक है। इसको काटिए, चार तीन बारह, आठ तीन चौबीस ऐसे कटेगा, तो यानी कि आएगा ए बटे पंद्रह बराबर एक बटे तीन। इसको भी काट सकते हैं पांच बार में, तो यानी ए का मान आपका पांच आएगा। तो कौन सा करेक्ट आंसर था, ऑप्शन बी सही था। तो बस आपको यहां पर याद रखना है कि समांतर रेखा कब होता है, जब अनुपात बराबर होता है, ठीक ना। तो इस तरह से कहेंगे आपका कौन सा सही था, यानी कि बी नंबर आप लोगों का करेक्ट था, ठीक है। अगले सवाल पर आते हैं। देखिएगा अगला सवाल आप लोगों के सामने में ये है, आ, देखेंगे ध्यान से, ये है आपका बावन नंबर सवाल। तो बावन कह रहा है कि यदि दो समांतर रेखाओं के दिक अनुपात इतना है तो ये पूछ रहा है, थोड़ा सा इसमें परिवर्तन कर दिया है। देखिए सबसे पहले तो ये तो आप लगा सकते हैं ना, आ, क्या लगा सकते हैं, पहले गौर से देख लीजिए। ए वन बटा ए, देखिए ई अनुपात बराबर होगा इसका ए वन बटा बी वन ऐसे बराबर होगा ए टू बटा बी टू और बराबर होगा ए थ्री बटा बी थ्री, क्लियर है। लेकिन आपसे ये B three by B one पूछा है तो बी थ्री और बी वन किसमें है, थोड़ा सा देख लीजिए, इसमें है बी वन और इसमें है बी थ्री, तो इसी को आप उठा लीजिए, थोड़ा सा मार्कर को चेंज कर लेते हैं ताकि आपको समझ में आए। तो गौर से देखिए हम इसको उठा लेते हैं, ए वन बटा बी वन और ए थ्री बटा बी थ्री, इसी को सेपरेट करिए ताकि आपको बी थ्री बटा बी वन आ जाए। तो ये बी थ्री है ना, इसको ऊपर भेज दीजिए यहाँ, तो बी थ्री और ये बटा में बी वन छोड़ दीजिए और सोचिए ये ए वन है बटा में इधर भेज दीजिए, तो ए थ्री बटा ए वन ये आपका आंसर आएगा। तो बी थ्री बटा बी वन किसके बराबर आएगा, तो ए थ्री बटा ए वन के बराबर आएगा, यानी आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वह करेक्ट है, ठीक है। तो नेक्स्ट नंबर सवाल देखिएगा, ये है आपका अगला नंबर सवाल देखेंगे। अगला सवाल आप लोगों के सामने में ये कह रहा क्या है कि तिरपन नंबर सवाल कर रहा है कि यदि दो परस्पर लंब रेखाओं के दिक अनुपात, दिक अनुपात मतलब डायरेक्शन रेशियो, देखिए डायरेक्शन रेशियो जब टू म्यूचुअली परपेंडिकुलर, यहां पर परपेंडिकुलर का कंडीशन लगाना, तो आपको हम बताए थे कि condition A one A two B one B two सी वन सी टू किसके बराबर, जीरो के बराबर, ये परपेंडिकुलर होता है तो देखिए ए वन का मतलब यहाँ पर थ्री है और बी वन ए है प्लस बी टू यहाँ पर देख लीजिए आप बी वन पाँच है और बी टू बी है और सी वन कितना सात गुने दो बराबर जीरो। इसे आपको किसका मान निकालना था, थ्री ए प्लस पाँच बी और सात दूनी चौदह प्लस चौदह बराबर जीरो। लेकिन आपसे क्या पूछ रहा है, पूछ रहा है थ्री ए प्लस पाँच बी का मान, तो थ्री ए प्लस बी इधर ही छोड़ दीजिए, थ्री ए प्लस पाँच बी प्लस चौदह उधर आके माइनस चौदह। देखिए ये सब सवाल है कुछ नहीं, लेकिन ये सब अपना मन से सवाल बनाया गया है ताकि लेखिका खुद से आंसर देने का प्रयास करे। और हाँ, ये सब सवाल का आंसर आप तभी बढ़िया से दे पाएंगे जब आपको सारा चीज थ्योरेटिकल पढ़े हैं। कंसेप्ट अगर क्लियर है तो आप आसानी से बना सकते हैं, आपको कितनों घुमा फिरा के पूछे आप बना पाएंगे, ठीक है। तो इसका आंसर नहीं मारे, आंसर कौन सा हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो है वह करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो देखेंगे चौवन नंबर सवाल एक बार देखिएगा कि इसका मोड पूछ रहा है, तो ये तो बड़ा सस्ता है, पांच के स्क्वायर फिर आप माइनस एक का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर है ना, A square B square C square, तो ये पच्चीस प्लस एक प्लस एक यानी कि कितना आएगा छब्बीस और एक सत्ताईस आपका करेक्ट आंसर आएगा। और सत्ताईस का वर्गमूल निकलता है नौ तीन सत्ताईस यानी कि तीन रूट तीन आपका आंसर आएगा, है ना। जैसे ऐसे समझ लीजिए तीन गो आ, तीन को तीन लिख देंगे तो एक निकल जाएगा, वो अटक जाएगा, यानी आपका ऑप्शन भी सही होगा। ये पचपन नंबर सवाल देखेंगे, ये मैट्रिक्स है ना, ये थोड़ा सा एक एक ऑर्डर में मतलब ये है, ये एगो पांच ए माइनस आठ का के बराबर होगा, ए के बराबर तो ऐसा लिखते हैं पांच ए माइनस आठ ए के बराबर, ये ए इधर आएगा तो ये हो जाएगा पांच गो ए में से ए गो ए घटा लीजिए, माइनस आठ इधर आके प्लस आठ, तो इससे फोर ए बराबर आठ आएगा, इसे आप कह सकते हैं ए का मान आपके पास कितना आया दो आया। तो किधर है ए का मान दो, आपसे पहले ए कॉमा बी, यही आपका करेक्ट आंसर है, बी निकालने की जरूरत भी नहीं है, निकाल कर भी चेक कर लीजिए। इसको अगर इसके बराबर करेंगे तो टू बी माइनस वन बराबर बी, इसको करिए two B plus one plus B इधर आके माइनस बी माइनस वन इधर आके प्लस वन, तो घटाएंगे तो एगो बी बराबर वन, देखिए ऐसा भी आप सही है, बी के मान वन, ठीक है। बढ़ते हैं अगले नंबर सवाल पर, यानी कि छप्पन नंबर सवाल देखेंगे। छप्पन नंबर सवाल आपका डिटरमिनेंट का है। और देखिए जब भी आपको ये बड़का बड़का वाला अंक दिखे ना तो याद रखिए ऐसा सवाल आपसे पूछेगा जरूर, दो नंबर वाला में भी एक नंबर वाला में भी। तो देखिएगा इसको बनाने से पहले एक्सपेंड नहीं करना, सोचिए केकरा केकरा जोड़ के बराबर आएगा। तो देखिए चौदह सोलह जोड़ेंगे तो नहीं आएगा सत्रह, तो थोड़ा सा इधर इसको जोड़ लीजिए, इसको और इसको जोड़ कर देखिए ये दोनों बराबर आ जाएगा। देखिए चौदह तीन सत्रह, सोलह आठ चौबीस और सत्रह और नौ कितना होता है नौ सात सोलह यानी कि छब्बीस। तो देखिए अगर आप ऐसा लिखिएगा ना R one change R one plus R two तो दो गो बराबर आ जाएगा, तो बराबर आ रहा है, मारिए टिक जीरो में, ज्यादा समय लगाने की जरूरत नहीं है। इस तरह के प्रश्न देखिए संतावन नंबर भी वैसा ही है, सोचिए केकरा केकरा जोड़ेंगे तो बराबर आएगा। तो देखिए एकरा और एकरा कहने का मतलब सी टू और सी थ्री को जोड़िए तो एक एक दो, दो तीन पांच और तीन चार सात बराबर आ रहा है, दो गो बराबर है, answer zero, option number D आप लोग का करेक्ट है। इस तरह के सवाल देखिएगा और आंसर टिक कर दीजिएगा, ठीक है। और ये देखिएगा, ये है अंठावन नंबर सवाल, इसको गुना करिए, थोड़ा सा यहाँ पर सेक दे दिया है और यहाँ पर कॉस दिया है, ध्यानपूर्वक देखिएगा, गड़बड़ाइएगा नहीं, ठीक है ना। तो इसको गुना करिए तो ये आ जाएगा sec theta into cos theta, ठीक है। बीच में माइनस का साइन होता है तो ये माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा और लिखेंगे sine theta into cosec theta. Question को रटिएगा मत, ठीक ना, क्योंकि यहाँ देखिए थोड़ा सा ही क्या किया है, अपना दिमाग लगा दिया। यहाँ पर हम कॉस कॉस आपको सिखाएंगे साइन साइन, लेकिन यहाँ पर देखिए सेक कर दिया है एक्स्ट्रा फॉर्मूला के लिए। लड़का के पास दिमाग चेक करना चाहता है मॉडल सेट है ना, Bihar board. तो बताइए sec theta into cos theta क्या होता है, पता है? सेक इंटू कॉस उल्टा वो एक होता है ना, तो इसका एक आएगा प्लस और इसका भी एक आएगा, यानी कि एक का एक आंसर इसका दो आएगा। ये आपका करेक्ट आंसर होगा। बहुत लड़का क्या करेगा, एक ही में आंसर मार देगा, तो जल्दी में बाजी करिएगा तो गड़बड़ा जाइएगा, ठीक है ना। ध्यान दीजिएगा उनसठ नंबर सवाल करा है, देखिए यहाँ पर आप ट्रिक इस्तेमाल कर सकते हैं। वन जीरो जीरो वन ये यूनिट मैट्रिक्स है, यानी आई है और कोई मैट्रिक्स है, आई में ए से गुना करेंगे तो ए आएगा, यानी यही वाला आंसर आ जाएगा पांच सात तीन चार करना है, पांच सात तीन चार ऑप्शन भी सही होगा। लेकिन आपको हम बता दें गुना करके भी आप एक बार चेक कर सकते हैं, अगर आपको शंका हो तनी मनी तो इसको गुना करेंगे तो पांच प्लस जीरो ऐसे इसको उठाएं इससे तो ये कितना आएगा सात प्लस जीरो, फिर इसको इसके साथ उठाइएगा तो जीरो प्लस तीन और इसको फिर इसके साथ गुना करिएगा तो जीरो प्लस चार, जोड़ जार करेंगे तो आपका आंसर आएगा पाँच सात तीन और चार, सेम पैटर्न। और ये वाला ट्रिक अगर आप इस्तेमाल करते हैं और ऐसा सवाल तो निश्चित रूप से इस साल भी पूछेगा, ठीक है। तो साठ नंबर सवाल देखेंगे, ये है आपका गुना, सीधा सा ऐसे गुना करिए आराम से इसमें, तो तीन में तीन से तो गुना कर दीजिए नौ, बीच में प्लस का साइन दीजिएगा और इस सात में माइनस एक से तो यहाँ पे माइनस सात ऐसे रहेगा। अब आप इसको थोड़ा सा जोड़ सकते हैं, नौ माइनस सात, नौ सात आप जानते हैं घटाना है इस बार, तो दो आपका करेक्ट आंसर आएगा। किधर है, पहला ऑप्शन ही आप लोग का करेक्ट है, दो एक एक एलिमेंट आएगा, ठीक ना, तो ये आपका करेक्ट आंसर है। थोड़ा सा मैट्रिक्स ध्यान से देखेंगे, गुना आपको बड़ा संस्था पूछता है और उम्मीद है आप बना सकते हैं, लेकिन अगर आप जल्दी में हड़बड़ी करिएगा तो गड़बड़ा जाएगा। याद रखिएगा अभी का नब्बे प्लस नंबर लाना बहुत आसान है, बशर्ते कि हम जो आपको बेसिक चीज अच्छा से बताते हैं उसी चीज को आप ध्यान दीजिएगा, भारी सवाल को आपको जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगा। देखिए इकसठ नंबर सवाल देखेंगे, ये है आपका इकसठ नंबर सवाल करने क्या भाई, हाँ ऑप्शन करने हैं। अच्छा अब देखिए ऑप्शन ये आपको दिखाई दे रहा है, एक वो एलिमेंट इसमें है और इसे है, तो एकरा देखिए ऐसे उठाइएगा ऐसे, ठीक है, ऐसे गुना करेंगे, ठीक ना। तो थोड़ा सा इतना ध्यान से, माइनस चार में पांच से तो माइनस में बीस आ गया। अब एकरे उठा के एकरा में देखिए तनका तनका चीज लड़का को कंफ्यूज करने के लिए ये सब दिया जा रहा है ताकि आप गड़बड़ा ना जाए। एकरा में एकरा से गुना करेंगे पहले तो माइनस बीस आया, फिर एकरे में इससे गुना करेंगे तो राइट साइड बढ़ेंगे, माइनस चार में ये प्लस में छह चक्का चौबीस हो जाएगा ये, यानी कि आंसर आएगा आपका माइनस बीस अलग होगा और चौबीस आपका अलग होगा। इसको जोड़ मत दीजिएगा, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। इसमें एक गो एलिमेंट है, इसमें भी एक गो एलिमेंट है, तो एगो से एगो, और फिर एकरा उठाएंगे एकरा साथ करेंगे तो एक ही गो रहेगा, ठीक है, यानी ये आपका आंसर आएगा माइनस बीस चौबीस, ऑप्शन बी सही होगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा इसमें प्लस था एगो माइनस तो माइनस हो जाएगा, एगो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, ध्यान से देखेंगे ये सब चीज।
आज देखिए अब आपका बासठ नंबर सवाल कर रहा है तीन गुने एक मैट्रिक्स है और मैट्रिक्स का नियम आप जानते हैं कि सारा एलिमेंट में गुना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तीन माइनस तीन, तीन दूनी छः, तीन तिहाई नौ। आंसर मिलाइए कौन सा सही है, तीन माइनस तीन छः नौ, पहला ऑप्शन ही आप लोग का करेक्ट है, बात बात की जाने की जरूरत नहीं। यही अगर डिटर्मिनेंट रहता तो कोई एक ही रो एक ही कॉलम में गुना होता, ठीक ना। आते हैं अब आपका ये तिरसठ नंबर, व्यवरोध इतना के अंतर्गत अधिकतम मान आपको बताया था, एक पकड़िए पहले तो जल्दी से, एक्स प्लस वाई छोटा दस है तो पहले आप उसका ग्राफ खींच लीजिए ऐसे फटाफट, ठीक ना। तो हम आपको बताया था कि एक दस है तो यानी दस ऐसे लटका दीजिएगा, एक्स बट्टा दस प्लस वाई बट्टा दस बराबर एक आ जाएगा, दस लटका दिए तो दस दस पर काट दीजिएगा तो यानी कि दस कॉमा जीरो एगो आएगा और एगो यहाँ जीरो कॉमा दस आएगा, ठीक है। अब इसको आप मिला दीजिए और ये क्या करा है, छोटा का साइन यहाँ ना तो नीचे पेंट कर दीजिएगा, ये पहला घर में ही आपको पेंट करना बताए थे, ये वाला इसका मतलब। और आपको मैक्सिमम पूछ रहा है तो ये तीनों पॉइंट को ना जीरो कॉमा जीरो तीनों पॉइंट को जेड में जल्दी जल्दी रख दीजिए। तो देखिए यहाँ पर हम आपको रख के बताते हैं, थोड़ा सा ध्यान से याद कर लीजिए। ये वाला आपका पहला एक जीरो रखना है, जीरो कॉमा जीरो, एक तो बढ़िया से यहाँ नीचे रख देते हैं, नहीं तो आप कंफ्यूज ना हो जाइए, क्योंकि एक नंबर वाली बात है, दो नंबर में भी आपसे ऐसा ही पूछा जाता है। देखिए थोड़ा सा ध्यान दीजिए, पहला ये पॉइंट आप लिखते हैं, ठीक है, और यहाँ पे z बराबर होता है, तो z बराबर x प्लस में टू वाई होता है। तो पहला पॉइंट जीरो जीरो रखेंगे तो ये जीरो ही आएगा। फिर पॉइंट ए, इसको कुछ ए बी मान लीजिएगा, इसको ए बी, तो ए रखेंगे दस कॉमा जीरो, तो दस रखेंगे तो दस ही आएगा, और एगो बी मान लीजिएगा जीरो कॉमा दस, ठीक ना, तो एक्स का मान जीरो और वाई का मान दस, दस दूना बीस, यानी कि बीस आपका आंसर आएगा, ठीक है। तो बीस आंसर किधर है, ऑप्शन बी आप सी सही है, ठीक ना। ध्यान से देखिएगा, जल्दी में इधर उधर बुला जाता है, आप लोग समझ पाए होंगे इस बात को। चौसठ नंबर देखिए, व्यवरोध इतना के अधिकतम मान, अभी वो इतना ही है, पच्चीस है तो पच्चीस लटकाइए, एकदम डायरेक्ट देखिए इसका ग्राफ खींचते हैं, आप समझिएगा ध्यान से नीचे थोड़ा सा, क्या ये तिरछा क्या हो जा रहा है भाई, एक सेकेंड देखने का प्रयास करिएगा, पहले आप ऐसे खींच दीजिए, आ यहाँ पे पच्चीस कॉमा जीरो आ जाएगा एगो, और एगो आ जाएगा जीरो कॉमा पच्चीस मान लिए, और बस दोनों को मिला दीजिए, एकदम सेम नीचे पेंटिंग होगा क्योंकि नीचे ही है, देख लीजिए यहाँ पर नीचे ही है, और आपसे मैक्सिमम वैल्यू ही पूछ रहा है तो सेम लाइक आपको रख देना है। चलिए रखते हैं यहाँ पे आराम से, रखने का प्रयास करिए, पहले आपको जीरो कॉमा जीरो रखना है, फिर आपको एक ई वाला रख देना है, ए पॉइंट मान, इसको ए मान लीजिए और इसको बी मान लीजिए, ठीक है। एकदम मान लीजिए पच्चीस कॉमा जीरो और एकदम मान लीजिए जीरो कॉमा पच्चीस, यानी तीन को पॉइंट रखना है, जीरो ही आएगा। जेड देख लीजिए थोड़ा सा भाई करने है, जेड बराबर ये है, थोड़ा सा देखिएगा जेड बराबर ये है फाइव एक्स माइनस वाई, इसमें रखना है, ठीक है ना। पच्चीस रखेंगे तो पच्चीस पच्चीस सवा सौ यानी एक सौ पच्चीस आएगा, और यहाँ पे रखेंगे एक्स का मान जीरो और वाई का मान पच्चीस तो माइनस पच्चीस आएगा ये, ठीक है। तो ये आपका आंसर है, आपसे मैक्सिमम वैल्यू पूछ रहा था एक सौ पच्चीस ही आपका आंसर आएगा, ऑप्शन बी सही था। यही अगर मिनिमम वैल्यू पूछा जाता तो आपका माइनस पच्चीस आंसर आता, ठीक है। अगला सवाल देखेंगे, पैंसठ नंबर सवाल भी उसने है, इस बार न्यूनतम वैल्यू पूछ रहा है तो, तो बड़ी अच्छी बात है। चार आपको लटकाना, लेकिन यहाँ दो दे दिया है तो ऐसे लिखेंगे दो एक्स बटा चार प्लस वाई बटे चार बराबर एक। अब ये कट जाएगा तो याद रखिएगा एक बार दो पर काटना है, एक बार यहाँ पे कटेगा दो कॉमा जीरो और यहाँ पे जो कटेगा वो जीरो कॉमा चार, इसको मिला दीजिए और नीचा ही पेंट होगा क्योंकि आपको छोटा का साइन यहाँ पे दिया हुआ है। और आपसे पूछ रहा है न्यूनतम वैल्यू, तो ये तो फिक्स है जीरो कॉमा जीरो, यानी कि इसमें जीरो रखेंगे। यहाँ पर देख लीजिए एक्स प्लस वाई है तो थोड़ा सा एक पहले आप जीरो कॉमा जीरो रखिएगा, फिर ए पॉइंट यहाँ पर ए मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए, सेम लाइक है पैटर्न, आप सेम क्वेश्चन आप समझ सकते हैं। जीरो कॉमा चार जल्दी से रख दीजिए, इसका आंसर जीरो ही आएगा, जीरो रखेंगे, ये वाला में रखना है, याद रखिएगा जेड बराबर एक्स प्लस वाई में रखना है, तो बताइए जीरो ही रहेगा और यहाँ दो रखेंगे तो दो और दो ही रहेगा और चार रखेंगे तो चार रहेगा, ठीक है। तो बताइए आपसे मिनिमम वैल्यू पूछ रहा है तो जीरो ही है इसका आंसर होगा, ऑप्शन सी आप लोग का करेक्ट आंसर है, ठीक है। माइनस तो आएगा नहीं ना, एक बार देख लीजिएगा, माइनस तो आएगा नहीं क्योंकि सब तो प्लस में ही है, तो माइनस की तो बातें नहीं है। आगे बढ़ते हैं, देखिएगा ये बात हो गया। अब आते हैं छियासठ नंबर सवाल। छियासठ नंबर सवाल कह रहा है कि i plus j into dot है और j plus के, तो आपको पता है i में i से गुना होता है तो गुना करें, इसमें i में एक है, इसमें i है ये नहीं तो जीरो प्लस इसमें j है एक है और इसमें j एक है तो एक में एक, अब प्लस इसमें k नहीं है तो जीरो और इसमें k है तो एक, गुना करिए जीरो प्लस एक प्लस जीरो यानी एक आपका आंसर आएगा, पहला ऑप्शन सही है, ठीक है। आपको ऐसे भी पता है ना, आई में आई, आई में जे से करेंगे तो जीरो हो जाएगा, आई में के से तो जीरो ही हो जाएगा, जे में जे से करेंगे तो वन आएगा और जे में के से तो जीरो, तो सिर्फ एक के को तो एक बचेगा, ऑप्शन ए सही था, ठीक है। सड़सठ नंबर आप देखिए, आप त्रिकोणमिति का फॉर्मूला आईटीएफ का यानी कॉस इनवर्स इतना का फॉर्मूला बताना, आप सब लोग को याद ही होना चाहिए। टू टेन इनवर्स एक्स का हम आपको बताते हैं तीन गो फॉर्मूला होता है, एक टेन में भी होता है टेन इनवर्स टू एक्स बटा वन माइनस एक्स स्क्वायर। ये सब चीज आपको थ्योरेटिकल चीज जब सारा फॉर्मूला आपको बताया जाता है तो थोड़ा सा ध्यान से अगर आप देखेंगे तो आपको कहानी समझ में पूरा बढ़िया से आ जाएगा। कितनों घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछे आप बना सकते हैं, ठीक है। ये है फॉर्मूला, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए cos inverse one minus x square बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर आखिर किसका फॉर्मूला होता है, तो टू टेन इनवर्स एक्स का। तो ऑप्शन आपका कौन सा सही है, सी नंबर सही है, बाकी सबको देखने की जरूरत ही नहीं है। अब आप बताइए अड़सठ नंबर साइन इनवर्स एक्स का क्या पूछ रहा है, साइन इनवर्स एक्स किसके बराबर हो सकता है, तो यहाँ पर आप गौर से देखिए साइन इनवर्स एक्स किसके बराबर हो सकता है, आपको हम बताए थे, याद करिए एक फॉर्मूला आप पढ़े होंगे sine inverse x plus cos inverse x आपको बताया गया होगा पाई बाई टू के बराबर। तो सोचिए आपसे साइन इनवर्स एक्स आपसे पूछ रहा है तो साइन इनवर्स एक्स का मान निकाल दीजिए, पाई, पाई बाई टू रहेगा, कॉस को उधर भेज दीजिए तो pi by two minus cos inverse x दिख रहा है ना, हाँ ठीक है। तो ये आपका आंसर आएगा pi by two minus cos inverse x. तो पहला आंसर गलत हो गया, दूसरा आप लोग का आंसर सही है, ठीक है। बढ़ते हैं उनसठ, उनहत्तर नंबर सवाल पर देखिएगा, ये एक्स वाई बड़ा है माइनस वन से, तो आपसे पूछ रहा है tan inverse x minus tan inverse y का वैल्यू क्या होगा। तो इसका तो सिंपल सा फॉर्मूला ही है जो आपको यही वाला ऑप्शन होना चाहिए, टेन इनवर्स, याद कीजिए tan inverse x minus tan inverse y बराबर फॉर्मूला ही है tan inverse x minus y बटा वन प्लस एक्स वाई, ये तो फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, पहला ऑप्शन ही आप लोग का करेक्ट था, ठीक है।
देखिएगा अब है आपका सत्तर नंबर सवाल, साइन इनवर्स साइन इतना। तो ये आपको बता दें कि फोर पाई बाई फाइव जो है ना, सबसे पहले आपको रेंज याद होना चाहिए। साइन का रेंज आपको बताए थे माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू तक होता है। तो ये फोर पाई बाई है, तो देखिए फोर पाई के मान एक सौ अस्सी और बटा में पाँच है ना, इसको काटेंगे तो देखिए इसको काटिएगा थोड़ा सा भी इसको काट के देख लीजिए, पाँच तीन पंद्रह के पाँच, पाँच तीन पंद्रह और यहाँ पे क्या बचा तीन और पाँच छः तीस, छत्तीस पचासी से यानी छत्तीस चौका गुना करेंगे तो छः चौका चौबीस के चार हासिल दो, बारह दो चौदह, एक सौ चौवालीस डिग्री आ गया, जो कि आपका नब्बे से ज्यादा है, यानी रेंज में लाना होगा। तो सबसे पहले आप एगो तरीका हम आपको बताए थे कि साइन को टैन रहा है तो पाई में से घटाइएगा, पाई में से कितना घटाइएगा कि सोच लीजिए कि आपको चार आ जाएगा। तो पाँच एकम पाँच लाना चार है तो पाँच में से क्या घटाइएगा, सोच लीजिए पाँच एकम पाँच और में से एक घटा लीजिएगा तो चार आ जाएगा, यानी कि साइन इनवर्स साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा अपने घर में आता है, ये याद कीजिए ए सी टी एस ऐसा करके पाई यहाँ होता है, पाई से घटेंगे तो अपने घर में आएगा, यानी पाई बाई फाइव आएगा। अब आप साइन से साइन कट जाएगा, पाई बाई फाइव आपका आंसर आना चाहिए, ऑप्शन डी आप लोग का करेक्ट है। इसलिए पाई बाई फाइव क्योंकि पाई बाई फाइव जो है ना एक सौ अस्सी बटे पाँच छत्तीस डिग्री रेंज में अब आप लोग का आ जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखेंगे, इकहत्तर नंबर सवाल है, sine sine into sine inverse, तो साइन इनवर्स साइन से कट ही जाता है, यही आपका आंसर आना चाहिए, तो ऑप्शन मिला लीजिए कौन सा है, पहला ऑप्शन ही आप लोग का करेक्ट, ठीक है। अगले सवाल पर देखते हैं, एक बार रेशनलाइज ना ना होगा, हाँ चलिए रेशनलाइज तो नहीं होगा। अगला देखिए अब आपका बहत्तर नंबर सवाल है, cos inverse x plus cos inverse y, ये तो फॉर्मूले है, कॉस इनवर्स ये देखिए प्लस वाला में क्या होता है माइनस होता है, और माइनस वाला में प्लस होता है, तो एक्स वाई माइनस इतना, हाँ ऑप्शन पहला ही सही है, दूसरा में देख लीजिए यहाँ पर प्लस कर दिया है, याद रखिए प्लस वाला में माइनस होता है, माइनस वाला में प्लस होता है, तो ये गलत हो गया। और ई वाला ई तो साइन का ऐसा होता है, ऐसा होता ही नहीं है, ठीक है। देखिएगा तिहत्तर नंबर सवाल यहाँ पूछ रहा है sine into sine inverse x plus cos inverse x. याद करिए आप सब लोग कि sine inverse x plus cos inverse x आपको बताया गया होगा पाई बाई टू के बराबर होता है, याद है अभी तनका देर पहले भी होता है। और साइन पाई बाई टू मतलब साइन नब्बे, साइन नब्बे का मान एक होता है, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, ठीक है। अगला देखिएगा ये है आपका चौहत्तर नंबर सवाल कि देखिए अभी वैसा ही है, कॉस इसके बगल में लगा है, तो कॉस पहले छोड़ दीजिए। और tan inverse x plus cot inverse x क्या होता है पाई बाई टू, और कॉट नब्बे का मान हमें लगता है जीरो होता है, क्योंकि कॉस यहाँ सॉरी कॉस है ना, कॉस नब्बे का मान जीरो होता है, कॉस जीरो का मान क्या हो जाता है वन होता है, तो आपका आंसर कौन सा है पहला ही आप लोगों का करेक्ट आंसर है, ठीक है। पचहत्तर नंबर सवाल देखिएगा, सेम लाइक वैसा ही है। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, एक एक चीज को थोड़ा सा यहाँ पर Bihar बोर्ड इस बार तनी नजर दिया है कि लड़का गड़बड़ाता नहीं ना इन्होंने ताक के। तो देखिए यहाँ पर देखिए एक बटा दो पहले लगा हुआ है, इसका बात बताइए तो sec inverse x plus cosec inverse x है, इसका मान होता है पाई बाई टू, क्लियर है। और आप अब बता दीजिए टेन तो बाहर छोड़ ही दिया है, और एक बटा दो गुना करेंगे तो ये पाई बाई फोर आएगा, और टेन पाई बाई फोर मतलब टेन पैंतालीस का मान एक होता है, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वह करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा एक एक चीज को आप ध्यान से देखेंगे।
छिहत्तर नंबर का डिफ्रेंशिएशन करना है, तो देखिए पहले आप डिफ्रेंशिएशन में बाहर करते हैं, ये देखिए एक्स के पावर सिक्स का क्या होता है, सिक्स एक्स के पावर फाइव, पावर के बाहर पावर से घटा, एक बटा पांच पहले से बाहर हो गया। साइन फ़ंक्शन का क्या होता है, कॉस फ़ंक्शन, और आपको बताया थे कि इस फाइव एक्स का आपको गुना में फिर से डिफ्रेंशिएशन था फाइव आएगा, तो ये फाइव से फाइव बेचारा टपक गया, छह से छह टपक गया, तो कितना आएगा एक्स के पावर पांच माइनस में कॉस पांच एक्स, ये आपका आंसर आना चाहिए। मिला लीजिए, ऑप्शन कौन सा है, किधर है भाई, किधर है, किधर है, किधर है, आपका एक्स के पावर पांच, ऑप्शन नंबर सी जो है वह करेक्ट है, ठीक है। ऑप्शन तो नहीं ध्यान से मिलाइएगा, इसी में एक नंबर आता है नहीं तो गड़बड़ा जाता है, ठीक ना, ध्यानपूर्वक देखेंगे। सतहत्तर का देखिएगा, एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, टू एक्स होता है, ई के पावर थ्री एक्स मतलब ई के पावर फ़ंक्शन के जस के तस, और गुना में आपको थ्री एक्स का करना होगा, छोड़िएगा तो गड़बड़ा जाएगा। साइन थ्री एक्स का क्या होता है, कॉस थ्री एक्स, और फिर आपको थ्री एक्स का गुना में करना होगा फ़ंक्शन का जैसे, तो गुना करिए लीजिए, देख लीजिए two x plus three e के power three x plus three cos three x, ये आपका आंसर आएगा। मिला लीजिए, मिला लीजिए भाई, तो हमको लगता है कि ये तो गड़बड़ आ गया, टू एक्स ई के पावर थ्री एक्स को यही है आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, ठीक है। साइन का प्लस में कॉस होता है ना, बिल्कुल सही। अगला सवाल देखेंगे, आ, हाँ ठीक है, अगला सवाल देखिएगा, एक एक चीज आप ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आपको सब तनका मन का वैसने दिखाई देगा। यहाँ पर देखिए कॉस स्क्वायर थ्री एक्स का डिफ्रेंशिएशन करना, तो थोड़ा सा आप ध्यान से देखिएगा इस बात को। कॉस स्क्वायर एक्स का पहले आप करिएगा तो क्या होता है, टू कॉस एक्स गुना, और फिर इस कॉस का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो माइनस में साइन थ्री एक्स, लेकिन एक चीज और कि इस थ्री एक्स का भी आपको गुना में थ्री करना पड़ेगा, तो याद कीजिए माइनस थ्री बाहर हो जाएगा, गुना two sine two sine three x into cos three x, ऐसे आप लिख लीजिए। और ये माइनस से देखिए माइनस थ्री आपका पहले से है, इसको पढ़िए थोड़ा सा। Two sine theta into cos theta जो होता है साइन टू थीटा का फॉर्मूला है, साइन टू इंटू थीटा मतलब थ्री एक्स। अभी गुना करेंगे तो माइनस में थ्री साइन तीन दूनी छः, यानी ये आपका करेक्ट आंसर आना चाहिए। तो किधर सही है, minus three sine six x आपका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पर हम फॉर्मूला लगा है साइन टू थीटा का, करने क्या भाई, साइन टू थीटा का फॉर्मूला आपको पता होगा, two sine theta into cos theta, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। अगले सवाल को देखेंगे, नेक्स्ट नंबर सवाल आप लोग का किधर गया भाई, देखिएगा ये है उनासी नंबर सवाल है, लॉग निन्यानवे एक्स है और बेस में ई है, अच्छी बात है, लॉग फ़ंक्शन है, तो लॉग फ़ंक्शन का क्या होता है, वन बाई फ़ंक्शन, ऐसे आप लिखेंगे निन्यानवे एक्स है ना, वन बाई फ़ंक्शन, और गुना में आपको फिर निन्यानवे एक्स का करना होगा तो निन्यानवे, निन्यानवे से निन्यानवे घरे गया तो वन बाई एक्स ही आपका आंसर आएगा, ऑप्शन सी सही है। एक और तरीका है, इसको लॉग एम इंटू एन पर तोड़ सकते हैं, तो पहले लॉग निन्यानवे आप प्लस में लॉग एक्स लिख दीजिए, ऐसे करके दो भाग में लॉग एम इंटू एन, निन्यानवे को एगो आ एक्स को एगो, तो लॉग एम इंटू एन, तो log m plus log n, log निन्यानवे का कांस्टेंट है डिफ्रेंशिएशन जीरो, लॉग एक्स का वन बाई एक्स, इस तरह से भी आप कह सकते थे वन बाई एक्स पहला सी आपका करेक्ट आंसर, ठीक है।
और याद कीजिए सी नंबर में क्या करा, तल इतना से मूल बिंदु की दूरी, तो मूल बिंदु से दूरी तो बड़ा सस्ता आपको बताए थे कि मूल बिंदु से दूरी को हम पी बोलते हैं। और याद कीजिए हमारा बात सारा याद रहेगा तो आपको सारा कहानी समझ में आ जाएगा। ए बी सी का स्क्वायर ऐसे बताया गया था, तो डी मतलब बारह है, रूट अंडर ए बी सी का मान यहाँ पर देखिए सात का स्क्वायर, आठ के स्क्वायर, दो का स्क्वायर कर लीजिए, सात के स्क्वायर उनचास, आठ के स्क्वायर चौंसठ और दो के स्क्वायर चार, जोड़िए थोड़ा सा जोड़ जार कर लीजिए, जितना आएगा वही आपका आंसर आएगा। सब में रूट एक सौ सत्रह है तो रूट एक सौ सत्रह ही आएगा, इसमें कोई तो दम नहीं है। नौ चार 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 आठ आठ सात, देख लीजिए आठ आठ आएगा, नौ आठ सत्रह के साथ हासिल एक, आ, दस एक ग्यारह, बिल्कुल सही है आपका, बारह बटे बारह बटे करना है, ऑप्शन डी आप लोग का करेक्ट, ठीक है। ये है डिस्टेंस पूछ रहा था, डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन आपसे, ठीक ना। ये देखिए इक्यासी नंबर सवाल कर रहा है, तल इतना के समांतर, समांतर मतलब पैरेलल इक्वेशन पूछ रहा है। तो हम आपको बताए थे जो इक्वेशन का पैरेलल अगर पूछे तो यहाँ पर जो है ना आपका ये वाला अंक खाली चेंज हो जाएगा, ठीक है। ये अनुपात तो बराबर ही रहना चाहिए, तो x minus five y plus seven z ही रहना चाहिए, तो x minus five y plus यहाँ पर इलेवन जेड कर दिया गया, x minus five plus seven z सही है, बराबर के बारह, बिल्कुल सही। खाली आपको ये सी वन और सी टू का मान ये चेंज हो जाएगा, ठीक है। मतलब ये जो डी वन और डी टू है ना ये चेंज हो जाएगा, जैसे ऐसे होना चाहिए, समांतर होने का कंडीशन आपको पता है ना, ये अनुपात बराबर होना चाहिए। तो देखिए इसका ग्यारह आ गया था, यहाँ सात है, तो अनुपात तो बराबर नहीं होगा, इसका बराबर आ जाएगा, ऑप्शन भी सही है। और इसका देख लीजिए, इसका उलट दिया, पांच को पहले कर दिया था तो गलत हो गया, मैं उलट पुलट दूर ले आया, गलत हो गया, ठीक है। अनुपात बराबर होना चाहिए, अच्छा तब उसको समांतर बोलते हैं। अब ये देखिए थोड़ा सा ये चेंज कर दिया है बेरासी नंबर में, सेवन आई माइनस एट के का होल स्क्वायर करा है, इसका मतलब ए माइनस बी का होल स्क्वायर तोड़ना होगा, तो सात आई का स्क्वायर करना होगा, माइनस में करना होगा, प्लस में बी स्क्वायर मतलब आठ के का स्क्वायर करना होगा, और माइनस में टू ए बी सात आई और गुना में कितना आठ के, ऐसे करके, ठीक है। और डॉट है, याद रखिएगा ये डॉट है, तो सात आ का स्क्वायर होगा उनचास आई, आई में आई से, जैसे I square mod of I का स्क्वायर कितना होता है वन होता है, अठी अठी चौसठ, और मोड ऑफ के मतलब ऐसे मोड ऑफ के का स्क्वायर भी करेंगे तो एक के आएगा ना, एक आएगा, और माइनस में सात दूनी चौदह और ये आठ सत्ते छप्पन दूना कितना होता है, छप्पन दूना एक सौ बारह, एक सौ बारह माइनस में आएगा, और आई में के से तो अपना में पढ़ाया से तो जीरो आता है, अपना में पढ़ाया है तो जीरो आ गया ना, आई में के से डॉट करेंगे तब तो उनचास माइनस उनचास प्लस चौंसठ माइनस जीरो, ये आपका आंसर आना नौ चार तेरह के तीन दस एक ग्यारह, एक सौ तेरह आपका आंसर आना चाहिए, ऑप्शन बी आपका करेक्ट है, ठीक है। ध्यान से सब देखिएगा, सवाल गड़बड़ाइएगा नहीं। तिरासी नंबर सवाल देखेंगे, सदिश इतना की दिशा में यूनिट इकाई सदिश यानी यूनिट वेक्टर। तो यूनिट वेक्टर में हम क्या बोले थे, इसका मोड से आप भाग दे दीजिएगा, इसका मोड कितना आएगा एक के स्क्वायर माइनस एक के स्क्वायर, तो मोड कितना आएगा रूट टू, रूट टू से आप इसी में भाग दे दीजिए, तो आई माइनस के बटा रूट टू, पहला ऑप्शन ही आप लोग का करेक्ट है, यूनिट वेक्टर निकालना होता। अब देखिएगा चौरासी नंबर, एक सेकंड बैटरी लो हो गया क्या, देख लेते हैं थोड़ा सा।
चलेगा। देखिए आ चौरासी नंबर देखिएगा, इतना में डॉट करना है, तो देखिए आई में आई से तो यानी एक गुने सात, फिर जे में जे से तो जे इसमें तो है नहीं, माइनस दो गुने जीरो, और के में के से तो तीन गुने छः, ठीक है, ये सात आएगा, जीरो आएगा, छतरी अठारह, अठारह सात पच्चीस होता है, आपका आंसर पहला ही करेक्ट होगा, ठीक है। ये सब बड़ा जल्दी में आप बनाएंगे, यही सब सवाल को आपको सिलेक्ट करना है परीक्षा में, कौन कौन आसान है जरा में तन को दिमाग ना लगे, जल्दी से सिलेक्ट करिए, पचास को निश्चित रूप से सही वाला मिल जाएगा। समतल इतना कि एक अक्ष पर काटा गया अंतःखंड, तो बताते कि सब में पहले सात लटका दीजिए, एक्स बटे सात, वाई बटे सात और माइनस जेड बटे सात बराबर एक आ गया। तो एक्स अंतःखंड पूछ रहा है तो एक्स के बटा में सात है, यानी कि सात आपका आंसर आएगा, ये आपका आंसर हो गया। एक्स अंतःखंड मतलब ए का मान आपसे पूछ रहा है तो ए का मान सात है, आंसर सात, ठीक है। अब देखिए अगला सवाल देखिएगा, ये जेड वाला पूछता, जेड वाला अगर पूछता तो माइनस में आपको सात लिखना होता, ठीक ना। अब देखिए छियासी नंबर सवाल देखिएगा, यदि इतना तल के समांतर इतना हो, समांतर कह रहा है तो याद रखिएगा हम आपको बताए थे ये रेखा है कि समतल है, देख लीजिए ये प्लेन है, यानी पहला ही प्लेन है और ये लाइन है। अगर प्लेन और लाइन पैरेलल का है तो परपेंडिकुलर वाला कंडीशन लगाइएगा, तो ऐसा कंडीशन लगाना होगा A one A two, B one B two और सी वन सी टू किसके बराबर, जीरो के बराबर। तो सामने सामने गुना कर लीजिए, एकरा में कुछ ना तो एक है तो एक गुने ए, एकरा बटा वाला ये वाला ई, ई वाला, और इसमें दो है तीन है, तो ऐसे लिखिए प्लस में दो गुने बी और तीन गुने सी या बराबर जीरो। अब इसको थोड़ा सा गुना कर लीजिए तो A plus two B plus three C बराबर जीरो। बताइए कौन सा करेक्ट आंसर है, ए, पहले ए है यानी कि ऑप्शन नंबर बी आप लोग का करेक्ट है, ठीक है। ध्यान से देखेंगे, अगला सवाल देखिएगा सत्तासी नंबर सवाल आपको हम ये सब सारा प्रश्न जो है ना इसी टाइप का आपको बताए भी होंगे, जो पिछले बार एग्जाम भी हुआ है इसी सब टाइप का सवाल पूछा था। यदि दो तल इतना और इतना परस्पर लंब है तो देखिए लंब वाला कंडीशन वही A one A two, B one B two और सी वन सी टू, बस कंडीशन याद रखिए, फटाफट क्वेश्चन का आंसर निकलेगा। ये ऑप्शन आप लोग का बी नंबर करेक्ट है, A one A two B one B two C one C two बराबर जीरो, ठीक है ना। अगले सवाल पर आते हैं, परस्पर लंब कह रहा था, लंब मतलब परपेंडिकुलर, यही समांतर कहता यानी पर, क्या होता है पैरेलल कहता तो बटा वाला पहला ऑप्शन हो जाता। अगला सवाल देखिए अट्ठासी नंबर सवाल कह रहा है कि इतना में फिर डॉट कर रहा है, तो आई में आई से तो एक गुने दो प्लस एक गुने पांच, जे में जे से और एक गुने दस, गुना कर लीजिए, दो प्लस पांच प्लस दस जोड़ेंगे पंद्रह दो सत्रह, आपका आंसर ऑप्शन सी सही हो, ठीक है। धन्यवाद गया भाई। अब देखिए ये है आपका नवासी नंबर सवाल, पी ए दिले है, पी बी दिले है, इंटरसेक्शन दिले है, ए बाई बी पूछ रहा है, बड़ा सस्ता है। ए बाई बी आपको बताया था कि ऊपर में इंटरसेक्शन और बटा में पी, देखिए जो बटा में रहता है वो बटा में, तो पी बी बटा में, वो इंटरसेक्शन का मान चार बटे सात और पी बी, पी बी मतलब छः बटे सात, सात से सात घटे गया तो दो बटा तीन आपका आंसर आएगा, आधा आधा कर दिए, ठीक है। ऑप्शन बी आप लोग का करेक्ट है।
नब्बे नंबर सवाल देखिएगा, ये है पी ए दिले, पी बी दिले, यूनियन दिले, इंटरसेक्शन पूछ रहा है। यह भी आपका इलेवेंथ क्लास का फॉर्मूला है, आपको इंटरसेक्शन का मान निकालने के लिए बताया था P A plus P B और इधर ले आइएगा यूनियन, है ना, याद कीजिए। अगर इंटरसेक्शन पूछे तो ये फॉर्मूला आपको पढ़ाए होंगे, इंटरसेक्शन तो P A plus P B minus union. P A का मान देख लीजिए दो बटे सात, पी बी का मान देख लीजिए चार बटे सात, यूनियन का मान पांच बटे सात, जोड़ जाड़ कर लीजिए चार दो छः में से पांच गया एक बटे सात आपका आंसर आना चाहिए। ऑप्शन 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 पहला ही सही था, ठीक है, बिनून का जोड़ घटाव कर लीजिएगा खुद से। अब देखिए इक्यानवे नंबर सवाल दे दीजिएगा, स्वतंत्र घटना ए और बी, पी ए दिले पी बी दिले, इंटरसेक्शन। स्वतंत्र के लिए आपको हम कंडीशन बताए थे क्या कि ए इंटरसेक्शन बी किसके बराबर होना चाहिए, P A into P B के बराबर। अब आप बता दीजिए पी ए का मान जीरो पॉइंट सेवन पॉइंट लिख दीजिए ठीक से, और जीरो पॉइंट सिक्स से गुना करेंगे तो सात छक बयालीस दशमलव दो अंक हो जाएगा, यानी जीरो पॉइंट ये फोर टू आपका आंसर आएगा। ऑप्शन डी आप लोग का करेक्ट है। ना समझ में आया तो सात छक बयालीस बटा सौ आएगा, बयालीस बटा सौ भाग देंगे तो ये आपका ऑप्शन डी सही। देखिएगा बानवे सवाल करा अभी इतना का सहखंड, सहखंड मतलब सखंडन है, देख लीजिए एडजॉइंट पूछ रहा है, एडजॉइंट आपको नहीं बताते ये अदला बदली, याद कीजिए इसको अदला बदली एक करने भाग गया भाई, एक सेकेंड इधर क्या हो गया भाई, हाँ एक सेकेंड रुक जाइए, हाँ अब भाग गया। देखिए हम आपको बताए थे इसको अदला बदली करते हैं तो चार ऊपर जाएगा दो नीचे आएगा और इसका साइन चेंज होगा, पच्चीस है तो माइनस पच्चीस और ये प्लस एक है तो ये माइनस एक, ये आपका करेक्ट आंसर आएगा चार। तो ऑप्शन है ना ये कोई, नीचे आ जाइए, नीचा में ऑप्शन होना चाहिए, देख लीजिए कितना है, चार माइनस पच्चीस करने हैं, चार माइनस पच्चीस ऑप्शन करने गया भाई, ऊपर में चार है ठीक है, दो है पच्चीस है एकदम ठीक है, तो ऑप्शन आपका इसमें से कोई नहीं है, ये यानी कि सखंडन अवयव है ना, एडजॉइंट मैट्रिक्स ऑफ इतना, एडजॉइंट मतलब होता है आप लोगों को बताए थे, हाँ इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ these मार दीजिएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट होगा। ध्यान से देखिएगा यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं मिला इस। अगला सवाल देखिएगा, अगला सवाल आप लोगों के सामने में किधर गया भाई, अगला सवाल देखेंगे, एक सेकेंड, हाँ देखिए तिरानवे नंबर सवाल देखेंगे, यदि एक रेखा का दिक को जाए इतना इतना है तो एक्स का मान क्या होगा, ये ऑप्शन से बनाइएगा, ऐसा सवाल पिछला साल भी पूछा गया था। देखिए रूट छब्बीस किसका आएगा, देखिए एक है आ, एक आयल है, तीन के स्क्वायर नौ हो जाएगा, तो क्या जोड़िएगा कि छब्बीस आएगा, बस इतना सोच लीजिए जल्दी से। तो नौ एक दस है तो छः आएगा, यानी छः दस और छः छब्बीस, छः तो छः इसमें किसका करना है भाई, छः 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 यही आएगा आपका आंसर। आना तो सबसे अच्छा सबको जोड़ के वर्गों का योगफल एक के बराबर कर दीजिए, तो एक बटा इसको ऐसे याद करिए L square plus M square plus N square कितना के बराबर, एक के बराबर, ठीक है। इसका स्क्वायर करेंगे तो एक बटा छब्बीस, इसका स्क्वायर करेंगे तो नौ बटे छब्बीस, और एन का इसका स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर बटे छब्बीस बराबर एक आएगा। इसको जोड़ जार कर लीजिए तो दस, नौ एक दस आ जाएगा ना, तो एक्स स्क्वायर बटे छब्बीस बराबर एक में से दस बटे छब्बीस को आपको घटा लेना है, तो एक्स स्क्वायर बटे छब्बीस बराबर छब्बीस में से दस घटेगा तो सोलह ना आएगा हो, सोलह बटा छब्बीस, छब्बीस से छब्बीस गया तो चार आना चाहिए, ऑप्शन बी आप लोग का करेक्ट है। स्क्वायर हटाएंगे ना, वर्गमूल चलाएंगे, सोलह का वर्गमूल चार। अगला सवाल देखिएगा, यह है चौरानवे नंबर, बड़ा संस्था है, ध्यान से देखिएगा, ए के पावर पांच मतलब पांच बार गुना करना है, लेकिन आप ध्यान से देखिए ये आखिर है क्या, इसको बढ़िया से देखिए। आपको बताए थे आई बराबर याद होना चाहिए one zero zero one zero ऐसे करके, याद है। तो ये क्या यूनिट मैट्रिक्स है, और आपको बता दे यूनिट अगर ये है तो अगर आप पांच बार भी गुना करेंगे तो क्या आएगा, आई ही आएगा, मतलब आपका पहला ऑप्शन, मतलब ऑप्शन डी करेक्ट होगा, ठीक है ना। कहने का मतलब कितनों बार एक मैट्रिक्स को यूनिट मैट्रिक्स को लिखते हैं पावर में तो उतना ही आता है, मतलब ये सेम मैट्रिक्स आएगा और ये ए के बराबर था इसलिए आपका ऑप्शन डी होगा, ना कि ऐसा ना कि पांच ए पहला ऑप्शन मार दीजिएगा, ठीक ना। चलिए अगले सवाल को देखिएगा। अगला सवाल ये है आपका पंचानवे नंबर सवाल। ये ऑपरेशन इस बार भी बड़ा संस्था है, ऑपरेशन थोड़ा सा देख लीजिए, ये थोड़ा सा लिखने में आप ऐसे समझिएगा, ये ऑपरेशन बी जो है वह ए प्लस सात बी के बराबर है। तो आपसे क्या पूछ रहा है, एक ऑपरेशन ऐसे, एक ऑपरेशन दो ऑपरेशन तीन ऐसे पूछ रहा है। तो पहले आप दो ऑपरेशन तीन निकालिए, तो दो ऑपरेशन तीन मतलब ए का मान दो और बी का मान तीन में रखिए, तो दो प्लस सात गुने तीन कितना आएगा, दो प्लस सात या इक्कीस और दो तेईस आएगा, ठीक है। तो तेईस आया लेकिन आंसर नहीं हुआ है। अब आपको करना क्या है, एक ऑपरेशन तेईस का मान निकालना, तो एक ऑपरेशन तेईस मतलब यहाँ पर ए का मान एक रखना है, प्लस सात के साथ गुना तेईस, अब गुना कर लीजिए, एक प्लस तेईस सात या इक्कीस हासिल दो, सात दूना चौदह आ दो सोलह, कितना आएगा एक सौ बासठ आपका आंसर आएगा, ऑप्शन बी सही। मिला लीजिए, ठीक है ना भाई। सात या इक्कीस के एक हासिल दो, सात दूना चौदह, चौदह आ दो सोलह, एक है तो यानी कि आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब अगला सवाल देखिएगा, छियानवे नंबर सवाल क्या कह रहा है कि इतना से भिन्न संबंधों की संख्या, यानी डिस्टिंक्ट रिलेशन, रिलेशन पूछ रहा है। तो रिलेशन याद रखिए, रिलेशन अगर आपसे पूछे तो जितना उसका सबसेट होता है ना उतना ही उसका रिलेशन होता है। तो देखिए यहाँ से रिलेशन पूछे तो सीधी सी बात है, इसमें कै गो एलिमेंट है, तीन गो, और इसमें कै एक दो तीन चार पांच गो, तो तीन गुने पांच, यानी इसका ऐसे लिख दीजिएगा दो के पावर होता है एम गुने एन, ऐसे याद रखिए। जितना रिलेशन उतना ही, मतलब जितना सबसेट बनता है ना उतना ही रिलेशन होता है। तो दो के पावर गुना कर लीजिए तो पांच तीन कितना आएगा पंद्रह, ये आपका आंसर नंबर ऑप्शन बी सही होगा। अब अगला सवाल देखिएगा, संतानवे नंबर सवाल देखेंगे। देखिए याद रखिएगा यहाँ पे रिलेशन पूछे, संबंध पूछे तो आपको ये फॉर्मूला लगाना है, लेकिन अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा याद करिए, यहाँ पर थोड़ा सा चेंज है, क्या है कि इतना से संबंध फलन जब पूछे तब ऐसा इस्तेमाल नहीं करिएगा। इसका देखिए, इसको आपको करना क्या है, इसमें कै गो एलिमेंट है तीन गो, और इसमें कै गो एलिमेंट है तीन तीन छह गो। तो आपको करना क्या है, अगर एकरा से एकरा में देखिए total number of function from इतना से इतना, इसको मान लीजिए इस सेट ए है और इस सेट बी है, तो ए से अगर सेट बी की तरफ जाएगा तो इसका फॉर्मूला बाद वाला के पावर पहले वाला लगा दीजिएगा, यानी बाद वाला ऐसे। देखिए इसमें मान लीजिए इसमें एन गो एलिमेंट है, इसमें एम गो एलिमेंट है, तो इसका जो टोटल रिलेशन फंक्शन बनेगा वो एम के पावर एन बनेगा, ऐसे याद रखिएगा, ठीक है। पहला में एन गो, दूसरा में एम गो, ठीक।
तो अब बताइए छः के पावर क्या लिखेगा, तीन, यानी छः के पावर तीन मतलब छः गुने छः गुने छः, यानी दो सौ छत्तीस, छः का कितना होता है दो सौ सोलह। ऑप्शन सी आप लोगों का करेक्ट होगा। जल्दीबाजी में आप पहला ऑप्शन मत मार दीजिएगा, ठीक ना। अगला सवाल देखिएगा, अंठानवे नंबर सवाल देखेंगे, अवकल समीकरण इतना का हल है। हल मतलब आराम से इंटीग्रेशन लगा दीजिए, तो टू डी एक्स और इंटीग्रेशन डी वाई बराबर इंटीग्रेशन जीरो डी एक्स कुछ लगा दीजिए। तो बताइए टू डी एक्स का क्या होता है, वो एक्स होता है, मतलब वन का एक्स और डी वाई का वाई होगा और कांस्टेंट का के, ये जीरो का के, जीरो का जीरो कांस्टेंट जोड़ देते हैं, तो टू एक्स प्लस वाई बराबर के आपका पहला ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो करने हैं भाई। अगला सवाल देखेंगे, निन्यानवे नंबर और सौ नंबर आ चुके हैं। के डॉट के का मान क्या होता है, आपको बताते हैं अपना में अपना से डॉट वन होता है, इसमें ज्यादा दिमाग लगाने की कोई जरूरत नहीं है, याद है ना, I dot I, J dot J और के डॉट के बताया गया था, अपना में अपना से डॉट करते हैं तो सबका मान क्या आता है, वन आता है, यही क्रॉस रहता तो जीरो आता, ठीक है। और सौ नंबर से देखिएगा जे क्रॉस के, तो इसके लिए आपको ये बताया गया था, यहाँ पे आई है, यहाँ पे जे है और यहाँ पे के है। इस सीधा फॉर्मेट में अगर आएगा तो नया आ जाएगा, देखिए जे के बाद के, तो जे में अगर के से गुना करेंगे तो क्या निकलेगा, आई आएगा, पहला ऑप्शन आपका सही होगा। लेकिन अगर यही जे क्रॉस के ना रह के के क्रॉस आई रहता उल्टा, तो माइनस में लिखते, ठीक है। तो इस तरह से हमने आपको सौ क्वेश्चन का आंसर देने का प्रयास किया और उम्मीद है आप लोगों को सारा सवाल का आंसर पूरा बढ़िया से समझ में आ गया होगा, किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। और हाँ, आप हमें एक बार कमेंट करके ऐसे बता दीजिएगा कि पूरा इसको डिटेल्स में आराम आराम से अगर आप जानना चाहते हैं एक एक क्वेश्चन को पूरा फुल डिटेल्स में, तो भी आप कमेंट कर दीजिएगा, हम आपको पूरा बाद में बता देंगे, ठीक है। तो अगर आप लोगों को सारा बात समझ में आया हो तो आप हमें, अ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हाँ, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you.